हेलो स्टुडेंट्स आपके अपनी चैनल सुब्रांस्टिट्ट चुत्रा में आपका बहुत-बहुत स्वागत है जैसा कि आपने इसे पहले वाले वीडियो में क्रिस्टिन सेट 1 को सॉल्व करते वें देखा था क्रिस्टिन सेट 1 सबसेट पाय अलाची आज हम सेट पेपर 2 को सॉल्व करने जा रहे हैं लेकिन उससे पहले आप सभी वीवर से काइंडली रिक्वेस्ट होगा कि आप हमारे सुब्रांस्टिट्ट चुत्रा के चैनल को आपने दोस्तों के साथ शेर करें तो चले हम सेट नमबर 2 को सॉल्व करते हैं आज आएए जारखन सेक्षनिक अनुशंधान एवं प्रेसिक्षत परिश्ट राची जारखन ये हमारा क्रिस्टिन पैटन जैक्ट से है ठीक है जो कि सेट नमबर 2 और शेसन है ट्योथाउजन 1-2, 2021-22 चलेए आप जानते हैं ये क्लास 11 की क्षिटन सेट प्इपर है सेट नमबर 2 सब्सेक्ष्ट बायोलाजी टोटल नमबर जो होते हैं ट्योथाई मैं फ्रेसिंस की वो 35 होते हैं उसके बेशिस पर मार्क्ष पर 35 होते हैं तो आप समझ सकते हैं कि टोटल नमबर पर ई कि आप किसी भी परिक्षा में बैठें तो आप इंस्ट्रक्शन को जरूर फॉलो कर लें तो जैसा कि यह सट पर है और आपको चुंस बताए जा रहे हैं बिल्कुल ऐसा ही इस्ट्रक्शन आपको एक्जाम बेसिस पे भी आने वाला है तो चलिए अब लोग इंस्ट्रक्शन को फॉलो करते हैं कहता है सभी प्रश्णों के उत्तर अनिवार्य है यानि की आल कुस्ट्ट नेश्यशरी है आपको सभी क्विस्ट्ट को सौल्फ करना है एस्किप नहीं करना है ओके नेक्स फ्रस्ट्ट्ट क्या है कि टोट्र लंबर क प्रत्ते एक प्रश्ण के लिए एक मार्क्स ही दिया जाएगा ठीक है टो मार्क्स नहीं एक कुस्ट्ट इच कुस्ट्ट पे वन मार्क और कहता है कि आप जानते हैं कि आप्सनल में चार आप्सन से दिये जाते हैं जैसा के लिका है प्रत्ते एक प्रश्ण के लिए चार व कि कोई अंग नहीं काटे जाएंगी यानि कि आप जिस question को गलत कर रहे हैं वो मार कटेगा और उसको लेके आप पे negative marking नहीं होगी, isn't it? तो चलिए, चलिए, तो आगे हम question की और बढ़ते हैं, ठीक है? आएंगे set 2 के question number 1 को solve करते हैं, कहता है, the unit of grana is called, grana की काई को क्या कहते हैं? आप लोग पढ़े होंगे अपने lessons में कि grana के unit को थैलकोईट, क्या कहते हैं? थैलकोईट, तो answer क्या होगा? A, ठीक है? थैलकोईट is the right answer. Question number 2, splitting of water is associated with, जल के विगटन का सम्बंद निम्न में से किस से है? ठीक है? कहता है, splitting of water is associated with, तो हमने पढ़ा है, photosystem 1 और photosystem 2, the right answer is C, ओके? प्रकाशी अभी क्रिया कहाँ पर होती है? थैक है? तो हम लोग अपने पढ़ाई के क्याता है, dark reaction takes place in, अब प्रकाशी अभी क्रिया कहाँ पर होती है? यानि कि dark reaction है, वो कहाँ पर होती है? हम लोग पढ़े हैं कि डार्क रियक्शन, स्ट्रामा, ठीक है, question number 10 is the right answer, स्ट्रामा में होती है, अब हम लोग next question के और चलते हैं, crunch anatomy is the characteristic feature of, crunch सरीर किर्ट प्रकार के पौधों की प्रमुख विसेस्ता है, तो हम जानते हैं, CM plant, crunch anatomy की characteristic feature कौन है, CM plant, ओके, चलिए, next, question number 5, okay, question number 5 देखेंगे, who observed that all plants are composed of different kinds of cells, which form the TC of the plant, पौध ही विभिन प्रकार के को सिकाओं के समों के बने होते हैं, ठीक है, इसके बारे में किस ने बताया था, तो हम सब चानते हैं, scladen, क्या है, scladen is the right answer, यानि option number A, okay, चलिए, next question क्यों बढ़ते हैं, question number 6, decomposition, decomposition of organic nitrogen into ammonia is called, कहता है, carbonic nitrogen का ammonia में रुपांतरन क्या कहलाता है, तो हम जानते हैं, ammonification, C is the right answer, okay, C is the right answer, question number 7, first action spectrum of photosynthesis was prescribed by, प्रकास संसलेशन का पहला सक्रिय स्पेक्ट्रम किनके द्वारा दिया गया था, तो हम जानते हैं, TW, Angleman, क्या होगा, TW, Angleman, option number C, okay, C is the right answer, चलिए, अब हम लोग next question के बढ़ते हैं, question number 8, okay, question number 8, solve करेंगे, first stable product in C4 cycle is, कहता है, C4 शक्र में प्रथम अस्थाई उतपार निम्ण में से कौन होता है, first stable product in C4 cycle is, तो हम जानते हैं, option number B is the right answer, oxaloacetic acid, isn't that, B is the right answer, oxaloacetic acid, okay, next question, question number 9, bio-luminescence is characteristic feature of, कहता है, जिव संदिप्ती कि संग की विशेष्टा है, okay, bio-luminescence is the characteristic feature of, टीनोफोरा, हमने पढ़ा हैं ना, टीनोफोरा, तो B is the right answer, okay, next question, चलिए, अब next question क्यों बढ़ते हैं, question number 10, कहता है, number of chambers in the heart of crocodile is, मगर मक्च के हिर्दे में कितने कोस्टक होते हैं, आप पढ़े होंगे, हम लोग पढ़ा किये हैं ना, कि crocodile के heart में कितने chamber होते हैं, number of chamber is, number of chamber is 4, okay, isn't that, option number 6 is the right answer, ठीक है, चलिए, अब question number 11 की और बढ़ते हैं, कहता है, presence of pneumatic bones is the characteristic feature of, वायू कोश युक्त अस्थिया, निम्न में से किश्वर्ग की एक प्रमुख फिसेस्ता है, presence of pneumatic bones is the characteristic feature of, ठीक है, 11th option कहता है, option number 8, fish, amphibia, reptile, birds, तो the right answer, pneumatic bones, जो present होते हैं, वो birds में होते हैं, तो birds, यानि option number D is the right answer, okay, आगे बढ़ते हैं, चलिए, next question, question number 12, okay, ठीक है, which one, which one of the following is not a characteristic feature of mammals, कहता है निम्न लिखित विसेस्ताओं में से, कौन से विसेस्ताओं से संबंधित नहीं हैं, ठीक है, earpinna, presence of body hairs, membrane glands, two-chambered heart, तो, तो mammals के characteristic feature से संबंधित नहीं है, वो है, क्या, two-chambered heart, okay, two-chambered heart, यानि option number D is the right answer, okay, आगे बढ़ते, next question, question number 13, the plane of alignment of the chromosome at metaphase is called, कहता है, metaphase के दौरान, गुन सुत्र, जिस तल पर, पंक्ति बग्ध होते हैं, उसे क्या कहा जाता है, ठीक है, क्या कहा जाता है, the plane of alignment of the chromosome at metaphase is called, तो हम लोग चानते हैं, उसे metaphase plate कहा जाता है, option number A is the right answer, okay, next question, आगे बढ़ते है, question number 14, okay, question number 14 देखेंगे, formation of child smarta takes place at, कहता है कि child smarta का निर्मान किस अवस्था में होता है, ठीक है, lactotein, trigotein, packetine, diplotein, ठीक है, चार options है, आप पढ़े होंगे कि formation of child smarta कहा होता है, तो हम सब देखे हैं कि diplotein में child child smarta को formation होता है, okay, the right answer is D, ठीक है, clear है, आगे बढ़े, proteinous constituent of an enzyme is called, किसे enzyme का protein यूग भाग कहलाता है, क्या कहलाता है, proteinous constituent of an enzyme is called, ठीक है, क्या कहलाता है, एपो एंजाएं, ठीक है, next answer is B, चलिए, next question के ओर बढ़ते हैं, question number 16, inhibition of sushinic dehydrogenase by melonate is an example of, कहता है, melonate के द्वारा सक्सिनिक अमल का संदमन का उधारन है, example, okay, melonate, example क्या है, कहता है, option number 1, competitive inhibition, option number B, contact inhibition, option number C, inhibition और de-exhibition, तो हम लोगों ने पढ़ा है, क्या है, sushinic dehydrogenase by melonate की example क्या है, competitive inhibition, option number is the right answer, okay, अब चलिए हम लोग, option number 17 के और चलते हैं, कहां चलेंगे, 17 के और, ठीक है, which of the following statement is incorrect, कहता है, कि ये चार स्टेटमेंट दिये वे हैं, इन चारत स्टेटमेंट में, कांसे स्टेटमेंट जो है, वो गलत है, तहला स्टेटमेंट, enzyme slowest the inactivation, energy, second, enzyme source highest, activity at optimum temperature, third, co-enzyme is a kind of co-factor, और fourth कहता है, enzyme slowest the rate of reaction, तो option number D, कहता है, कि enzyme slowest the rate of reaction is the right answer, okay, option D is the right answer, ठीक है, ये incorrect है, चलिए, अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, चलिए, ये रेस होने के वज़े से थोड़ी से च्रूटियां आ रही थी, इसके लिए, आगे हम लोग बढ़ते हैं, ठीक है, चलिए, अब हम लोग next question के और बढ़ेंगे, question number 18, ओके, चलिए, question number 18, solve करते हैं, कहता है, splitting of water during photosynthesis take place at, प्रकास संसलेशन के, किस चरण में जल का विखंडन होता है, ठीक है, कहता है, प्रकास संसलेशन के, किस चरण में जल का विखंडन होता है, PS1, PS2, both A and B, there is no splitting of water during photosynthesis, हम लोगों नहीं देखा था, क्या है, PS2, पढ़ाई किया है ना हमने, PS2, the splitting of water during photosynthesis take place, ओके, next, आगे बढ़े, question number 19, ठीक है, आगे बढ़ते है, question number 19, C3 is also known as, C3, C3 चक्र को हम इस नाम से भी जानते हैं, चल एड़े, चल एड़े, next question क्यों बढ़ते हैं, question number 19, okay, कहता है, C3 cycle is also known as, C3 चक्र को हम इस नाम से भी जानते हैं, किस नाम से भी हम जानते हैं, तो Kelvin cycle, okay, Kelvin cycle is the right answer, हम लोगों ने पढ़ा है, कि C3 cycle को हम Kelvin cycle भी कहते हैं, okay, आगे बढ़े, कहते है, law of limiting factor was proposed by, law of limiting factor किनके द्वारा प्रतिपादित किया गया है, हम लोगों ने पढ़ा है, कि law of limiting factor, black man के द्वारा क्या किया गया है, प्रतिपादित किया गया है, यानि proposed किया गया है, इनके द्वारा पताया गया है, तो the right answer is D, okay, आगे बढ़े, चलिए, question number 21, okay, चलिए, question number 21 देखते हैं, five kingdom classification was proposed by, अभी हमने recently chapter 2 में इसे पढ़ा है, five kingdom classification किनके द्वारा बताया गया है, तो विटिकर, ठीके है, आरेज, विटिकर कि द्वारा बताया गया है, तो बे is the right answer, okay, next question, cell wall of fungi is made up of, कवको की कोशिका भिती किस पदाट की बनी होती है, तो हम जानते हैं कि cell wall of fungi is made up of काईटी, okay, option number A is the right answer, isn't it, next question, question number 23, deuteromized is commonly known as, deuteromized को हम लोग साधारन भाशा में क्या कहते हैं, और हम इसे किस नाम से चानते हैं, तो हम लोग इसे imperfect fungi के नाम से चानते हैं, option is the right answer, okay, आगे बढ़े, चले, next question is, question number 24, okay, question number 24, क्या कहता है, which one of the following is the largest phylum, निमलिखित में से कौन सा संग सबसे बड़ा है, ठीक है, कहता है, which one of the following is the largest phylum, mollusca, annelida, porifera, arthropoda, तो हमने पढ़ा है, कि जो largest phylum है, वो है arthropoda, okay, arthropoda is the right answer, D, next question, lichen is a symbiotic association of, ठीक है, हम लोगों ने देखा, अभी recently chapter 2 में देखा है, कि lichen की, जो symbiotic association है, वो है algae और fungi, option number C is the right answer, okay, आगे बढ़ें, चलिए, next question क्यों बढ़ते है, question number 26, वाइरोइट्स is a, वाइरोइट्स एक प्रकार है, किसके प्रकार है वाइरोइट्स, आपके वाइरोइट्स जो है, वो free RNA के types है, okay, किसके type है, free RNA, ठीक है, free RNA के types है वाइरोइट, ठीक है, option A is the right answer, next question, TMV is 10-4, TMV का पूरा नाम, यानि full form of TMV, ठीक है, क्या कहते है, tobacco mosaic virus, सम लोगों ने पढ़ा है, sees the right answer, tobacco mosaic virus, next question, virus that infects a bacteria is called, विसानू, जो चीवानू को संक्रमित करता है, वो क्या कहलाता है, कहता है, virus that infects a bacteria is called, option A, वाइरोइट, डाक्टेरियोफेज, माइकोबायोंट और फाइकोबायोंट, तो option B is the right answer, डाक्टेरियोफेज, हमने पढ़ा है अभी recently, ठीक है, आगे बढ़े, question number 29, okay, चलिए, कहता है, first terrestrial plant to possess vascular tissue सार, वो प्रथम अस्थलिय पौदा, जिससे सन्वहनिय उत्तक उपस्थित था, ठीक है, तो क्या है teridophyte, जो first terrestrial plant को possess करते, vascular tissue के सार, वो है teridophyte, यानि option D is the right answer, ठीक है, next question क्यों और बढ़ते है, liverworts and mosses belongs to, कहता है liverworts और moss, किस से संबन्दी थे, bryophyte, chymnosperm, angiosperm और teridophyte, तो हम लोगों ने देखा है, कि bryophytes के जो examples थे, वो थे liverworts और mosses, और हम लोगों ने टाइपस में भी ये पढ़ा था, bryophytes के टाइप में, तो आप से रहें इस तर राइट अंसर, ठीक है, आगे बढ़े, क्रिस्चन नंबर 31, चलिए, 31 की और बढ़ते आगे, 31 कहता है, an organism that completely lacks cell wall, कहता है, कि आप उस organism के बारे में बताए, जिन में cell wall completely lack होता है, यानि कि उसमें cell wall नहीं होता है, protista, mycorrhizor, mycoplasma, die items, हम लोगों ने देखा था, कि mycoplasma में cell wall नहीं होते, तो the option C is the right answer, ठीक है, आगे बढ़े, option number, question number 32, कहता है, blue green algae is a, blue green algae, यानि कि Neil Harith सेवाल एक है, यानि कि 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 टाइप से blue green algae is a, ये कि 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 टाइप है, option कहता है, algae fungi bacteria virus, तो हम लोगों ने बढ़ा था, blue green algae bacteria के association है, तो the right answer is, option C, ठीक है, next question कि और बढ़े, next question कि और बढ़े, question number 33, question number 33, देखेंगे आगे, an extra chromosomal circular DNA is called, कहता है, genomic DNA के अतिरिक DNA व्रित क्या कहलाते है, plasmid, cosmid, phasmid, decimid, ठीक है, तो हम लोगों ने पढ़ा है, कि the extra chromosomal circular DNA is called plasmid, option is the right answer, next question कि और बढ़े बढ़े है, question number 34, subunits of 78 ribosome, कहता है, 70S ribosome की उप एकाई है, कान है उप एकाई, 70S ribosome की, तो 70S ribosome की उप एकाई है, 58 और 30S, तो option A is the right answer, अब हम लोग, last question की और बढ़े है, जासा कि हमने आपको पहले बताया था, total number question कितने होंगे, 35, ओके, last question, तो last question कहता है, splitting of water during photosynthesis is associated with which of the following mineral, प्रकास insillation के दारान, जल के विखंडन से संबंध खनीच कौन सा है, यानि splitting water of during photosynthesis is associated with which of the following mineral, तो हम लोग जानते हैं, झाल झाल